Hello दोस्तों, welcome back to apps update YouTube channel. दोस्तों आज मैं बताऊंगा जो हम रोज़ एंड्रॉयड फ़ोन यूज़ करते हैं उसमें जो डिस्प्ले होता है, डिस्प्ले पे कुछ ऐसा सेटिंग जो टॉप 5 सेटिंग आज मैं इस वीडियो में बताऊंगा। तो इस वीडियो को ध्यान से देखना तो आपको पता चलेगा। तो दोस्तों आपको फिर से स्वागत करता हूं आपका ही इस यूट्यूब चैनल appsupdate में। दोस्तों मैं हूं आपका दोस्त आपका भाई आसिफ। तो बिना टाइम वेस्ट किए चलो देखते हैं, let's get started. तो दोस्तों जैसे कि आपको मैंने बताया कि हमारे जो फ़ोन है, फ़ोन का जो डिस्प्ले होता है, डिस्प्ले का कुछ ऐसा सेटिंग बताऊंगा जो आपको बहुत ही जानना है, ये वीडियो को देखना और बहुत ही ज़रूरी है ये जानना। तो दोस्तों आपको मैं वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले एक रिक्वेस्ट करता हूँ, जो वीडियो देख रहे हो आपको इसी खुशी में वीडियो को लाइक कर देना है और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब करके इसके साथ बेल आएगा, ऑल वाला बेल पे आपको दबा के रख देना है। और जो वीडियो देख रहे हो सिंपली नीचे ऐड ए पब्लिक कमेंट आएगा, यहाँ पर आपको एक कमेंट कर देना है displaysetting trick, बस इतना आपको कमेंट कर देना है। जैसे ही इतना कमेंट कर दोगे displaysetting trick तो कमेंट हो जाएगा। फिर दोस्तों आपको करना क्या है, सबसे जो पहला सेटिंग है नंबर 1 सेटिंग, वो सेटिंग दिखाता हूँ। सिंपली आपको सेटिंग में जाना है, फिर आपको यहाँ पे सर्च सेटिंग में आपको लिखना है display. Display का कुछ ऐसा सेटिंग बताऊंगा जो आप कहोगे इतने दिन पहले क्यों नहीं बताया। जैसे आप सर्च करते हो आपके फ़ोन में डिस्प्ले, मैंने सर्च इसीलिए करवाया क्योंकि हर एंड्रॉयड फ़ोन का सेटिंग अलग अलग होता है। फिर जैसे ही सर्च करोगे डिस्प्ले तो डिस्प्ले का सेटिंग आ जाएगा। फिर जो सबसे पहला सेटिंग है वो है दोस्तों फ़ॉन्ट का, जो सिस्टम फ़ॉन्ट का देख रहे हो, जैसे सिस्टम फ़ॉन्ट है इसमें आप क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद जैसे यहाँ पे तरह तरह का तो फ़ॉन्ट है, तो अगर मैं चाहूँ, जैसे अभी मेरा फ़ॉन्ट जो है ये इस तरह का नॉर्मल फ़ॉन्ट है देख सकते हो, तो अभी मैं फ़ॉन्ट बदलूंगा, तो आप भी बदल सकते हो। सिंपली सिस्टम फ़ॉन्ट में क्लिक करना है, कर देने के बाद यहाँ से कोई भी एक फ़ॉन्ट को ले सकते हो। जैसे अगर मैं यहाँ पे the favourite ये है, फिर यहाँ पे बहुत सारे ये इस तरह से है, तो अगर मैं यहाँ से चेंज करूँगा जैसे देख सकते हो, तो मैं ऑल the storage, चलो ये मैं सिलेक्ट करता हूँ और ये फ्री है तो अभी मैं इसको फ्री में क्लिक करता हूँ। और जैसे ही आप फ्री में क्लिक करोगे तो क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हो ये डाउनलोडिंग हो रहा है और ये बिल्कुल फ्री है। और फिर यहाँ पे बस आपको अप्लाई में क्लिक कर देना है। जैसे ही अप्लाई में क्लिक करोगे फिर रिपोर्ट करने को बोलेगा, तो अभी मैं रिपोर्ट कर लेता हूँ। और देखना अभी मेरा जो फ़ोन है अपने आप ऑफ हो जाएगा, फिर अपने आप ऑन हो जाएगा। और जो मेरा फ़ोन का जो फ़ॉन्ट है वो टोटली बदल जाएगा। आपका मन चाहा फ़ॉन्ट आप लगा सकते हो। और देख सकते हो अभी जो कि आपके सामने ऑन होके ऑफ हो चुके हैं, ऑफ होके ऑन हुआ है। अभी मैं सिंपली मोबाइल को ऑन कर लेता हूँ। देख सकते हो जो कि स्क्रीन को अनलॉक किया और देखना अभी जो मेरा फ़ोन है, फ़ोन का जो जो फॉन्ट है लिखने का स्टाइल ही बदल जाएगा। जैसे देखो सेटिंग देख सकते हो, बिल्कुल देखो स्टाइलिश फॉन्ट की तरह हो गया, जो कि पहले ऐसे नहीं था, जो कि आपके सामने दिखाया। जो कि अभी ये जो पहला सेटिंग है, इस सेटिंग की मदद से मैंने कैसे मेरा फ़ॉन्ट का स्टाइल बदल दिया और कोई भी देख के कहेगा ये तुमने कैसे किया। बहुत ईजी है, सिंपली आपको सेटिंग में जाना है। जाने के बाद आपको लिखना है display, DISPLAY, ये सर्च करना है। जैसे आप Display सर्च करोगे आ जाएगा। फिर Display में क्लिक करना है। कर देने के बाद यहाँ पे सिस्टम फॉन्ट रहेगा, इसमें क्लिक करना है। फिर जो मन चाहा आप इस तरह से लगा सकते हो। तो मैं अभी नॉर्मल कर देता हूँ। नॉर्मल करने के लिए सिंपली आपको यहाँ पे देख सकते हो जो कि फेवरेट, और जो मोबाइल पे होता है तो आपको जो पहले फ़ॉन्ट था वो आपको जाना है आपको प्रोफाइल में। प्रोफाइल में जाने के बाद सिंपली यहाँ पे रहेगा फेवरेट, तो फेवरेट में क्लिक करना है। कर देने के बाद इस तरफ से आएगा और फिर यहाँ पे फ़ॉन्ट में क्लिक करना है और फिर यहाँ पे बैक आ जाना है। अगर यहाँ पे नहीं मिल रहा है तो यहाँ पे फ़ॉन्ट मिलेगा, इसमें क्लिक करना है। और मेरा जो फ़ॉन्ट था रोबोटो, तो अभी मैं रोबोटो कर लेता हूँ जो कि ये था। तो अभी मैं अप्लाई में क्लिक करता हूँ और फिर मैं रिबूट में क्लिक करता हूँ। और जैसे रिबूट में क्लिक किया, ये देखो अप्लाई हो रहा है, फिर ऑफ होके फिर से ऑन हो जाएगा, फिर पहले जैसा हो जाएगा। फिर मैं सिंपली ऑफ करके ऑन किया तो अभी अपने आप ही ये देखो, अभी मैं फिर से सेटिंग में जाता हूँ और ये देखो पहले जैसा आ चुके हैं, जो कि देख सकते हो। तो आप इस तरफ से सिंपली आप Display पे जा सकते हो, जाके सिंपली सिस्टम फ़ॉन्ट को बदल सकते हो। काफ़ी इंटरेस्टिंग ये था पहला सेटिंग। अभी मैं दूसरा सेटिंग बताता हूँ। वो जो है दोस्तों दूसरा सेटिंग जिसका नाम है रीडिंग मोड। ये अक्सर स्टूडेंट के लिए बहुत ही हेल्प होता है, क्योंकि कभी-कभी मोबाइल पे कुछ आप पढ़ने लगते हो, उस टाइम जो हमारे फ़ोन में ये ब्राइटनेस होता है, ब्राइटनेस आप चाहे कितना भी कम ज़्यादा कर लो, लेकिन फिर भी आपको यहाँ पे जब तक रीडिंग मोड ऑन नहीं करोगे तब तक आपका आँख में कुछ भी प्रॉब्लम हो सकता है। फिर ये रीडिंग मोड, इसका सेटिंग का नाम ही रीडिंग मोड है जो देख रहे हो। तो इसको जैसे ऑन करता हूँ, देखो मोबाइल कुछ अलग ही हो गया है और बिल्कुल ये जैसे बुक्स वगैरह में होता है तो यहाँ पे भी इस टाइप का हो गया। और अभी मोबाइल पे मैं कुछ भी पढ़ सकता हूँ और यहाँ से आप एडजस्ट कर सकते हो, ये देखो इसको एडजस्ट वगैरह कर सकते हो। फिर यहाँ पे रीडिंग मोड को मैं अभी ऑफ कर लेता हूँ, ये देख सकते हो दूसरा, ये हो गया आपका दूसरा सेटिंग। और फिर दोस्तों जो तीसरा सेटिंग है जिसका नाम है, यहाँ पे Display पर मिलता है, और तीसरा सेटिंग जो है ये सेटिंग है टेक्स्ट साइज़। दोस्तों ये जो सेटिंग है ये टेक्स्ट साइज़ में जैसे क्लिक करोगे तो आपका जो फ़ोन में जो टेक्स्ट होता है, जो लिखने का स्टाइल आता है, उसको आप बड़े छोटे कर सकते हो। जैसे अभी मेरा टेक्स्ट का साइज़ इतना तक मैंने रखा, एम के नीचे मतलब मीडियम, और फिर अगर मैं और भी बड़ा करना चाहता हूँ तो ये देखो बड़ा हो गया। फिर अभी मैं बैक करता हूँ और ये देखो छोटा से अभी इस तरफ से कर रहा हूँ और ये देखो बड़ा हो गया। ठीक है, अभी मैं बैक करता हूँ और ये देखो कितना बड़ा हो गया। ठीक है, इस तरह से दोस्तों ये तीसरा सेटिंग था जो आपको सिंपली Display पर मिलता है। Display पर जाना है, फिर आपको टेक्स्ट साइज़ में क्लिक करना है, फिर आपके हिसाब से चाहे जितना भी बड़ा कर सकते हो, यहाँ से इस तरह से बड़ा कर सकते हो, फिर या आप कम भी कर सकते हो। ठीक है, तो मैं अभी इसको एस और इतना तक कर लेता हूँ, ठीक है। और देख सकते हो ये एम साइज़ है और ये हो गया इतना साइज़ का, मेरे लिए इतना काफ़ी है। और फिर देख सकते हो ये हो गया आपका 3 नंबर सेटिंग। अभी मैं चौथा सेटिंग बताता हूँ जो काफ़ी ज़बरदस्त हेल्पफुल है और जिसका नाम है, सिंपली आपको डिस्प्ले पर आना है, फिर यहाँ पे फुल स्क्रीन डिस्प्ले, जो कि ये हमारा जो बैक बटन है, होम बटन है और ये होम बटन है और फिर ऑप्शन बटन, जो कि फुल स्क्रीन डिस्प्ले पे क्लिक करोगे तो ये चला जाएगा। जैसे फुल स्क्रीन इसमें मैं क्लिक करता हूँ, करते ही यहाँ पे ये देखो ये चला गया। अभी बैक कैसे करूँगा, बैक करना होगा आईफोन की तरह इस साइड से, ये देखो इस तरफ से, ये देखो साइड से बैक हो रहा है और ये जो बैक बटन नीचे से ये हट गया है। तो ये सेटिंग भी काफ़ी ज़बरदस्त है, जो कि किसी को भी अगर मोबाइल दोगे वो बैक बटन यहाँ पे ढूंढेगा तो मोबाइल यूज़ नहीं कर पाएगा। तो बिल्कुल आईफोन की तरह है। तो आपको ये सेटिंग करने के लिए सिंपली सेटिंग में जाना है, फिर आपको सिंपली डिस्प्ले पर जाना है और जाने के बाद सिंपली नीचे आना है, फुल स्क्रीन डिस्प्ले इसमें क्लिक करना है। कर देने के बाद ये फुल स्क्रीन इसमें कर लेना है। तो मैं अगर आप पहले जैसे करना चाहते हो तो पहले में क्लिक कर देना है, फिर ये बटन आ जाएगा, जैसे ये देखो ये बैक बटन, ठीक है। ये था चौथा सेटिंग। अभी आखिरी सेटिंग, ये बहुत ही ज़रूरी है दोस्तों। जैसे अभी मेरा इंटरनेट कनेक्शन है और पर सेकंड में कितना स्पीड दिखा रहा है देख सकते हो, 1 kbps पर सेकंड। तो आप ये स्पीड आप भी दिखाने के लिए आपको करना क्या है, सिंपली आपको यहाँ पे ध्यान से देखो, इसी डिस्प्ले पर एक सेटिंग मिलता है जिसका नाम है स्टेटस बार। तो इसी स्टेटस बार में क्लिक करना है और फिर यहाँ पे स्टेटस बार ये ऑफ रहता है, जो कि ये देखो ये अभी हट गया। तो आपको करना क्या है, शो कनेक्शन स्पीड। तो ये शो कनेक्शन स्पीड में क्लिक करना है। जैसे शो कनेक्शन स्पीड में क्लिक करोगे तो यहाँ से देख सकते हो जो कि कनेक्शन है, ये कनेक्शन स्पीड यहाँ पे दिखा रहा है। पूरी तरह से ये कनेक्शन स्पीड दिखाता है कितना स्पीड है। तो इसी तरह से ये जो पांचों सेटिंग है आप आपके फ़ोन में अभी करो, 100% है आपको।
तो दोस्तों जैसे कि देखा मैंने आज ये जो वीडियो पे बताया टॉप 5 सेटिंग, जो सबसे ज़्यादा कौन सा सेटिंग आपको पसंद आया आप मुझे कमेंट बॉक्स पे ज़रूर बताना। तो आज के लिए दोस्तों इतना ही, फिर मिलेंगे आपसे अगले दिन अगले वीडियो में। तब तक के लिए खुश रहो, जय हिंद।